नमस्कार साथियों, मैं चंद्रजीत, आपका अपना D R Chandrajeet YouTube channel में स्वागत है। साथियों, पशु को कभी-कभी आप देखे होंगे, जब बच्चा देती है पशु तो उसके जो है दो दिन बाद, चार दिन बाद प्रोलैप्स बाहर आ जाती है। प्रोलैप्स कहने का मतलब बचदानी पूरा बाहर आ जाती है। और इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, उस बचदानी को फिर से अंदर एडजस्ट करते हैं, अंदर का एडजस्ट करते करते हैं और उसके बाद बचदानी को अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद अंदर की ओर एडजस्ट करते हैं, यानी कि अंदर फिर से चढ़ा देते हैं बचदानी। और उसके बाद जो हम उसको फिर सिक्कर बांधते हैं। सिक्कर कहने का मतलब यह बांध देने से क्या होता है कि पशु जब बेदन देती है तो सिक्कर बांधा हुआ रहता है तो फिर से डबल में वह बाहर यूटेरस यानी कि बचदानी बाहर नहीं आती है। तो आज हम इसी विषय पर बात करेंगे कि पशु को जो यूटेरस बाहर आ जाती है, बचदानी बाहर आ जाती है और जब हम उसको अंदर कर देते हैं तो सिक्कर किस तरह से बांधना है, इसी के बारे में अभी आपको बताएंगे। और बगल में भी बैकग्राउंड में वीडियो भी चल रहा है, इसमें देखिए कि किस तरह से सिक्कर बांध रहे हैं। हम वीडियो बना रहे हैं और हमारे साथी डॉक्टर अजीत अजीत राय है, यह सिक्कर बांध रहे हैं। तो चलिए आपको हम बताते हैं कि किस तरह से सिक्कर बांधना है। तो सबसे पहले साथियों, आपको जो है पाँच से सात मीटर का आपको जो कपड़ा का रस्सी होगा, रस्सी लेना है। या रस्सी नहीं ले सकते तो सूती का कपड़ा होता है, उससे अगर आप मोड़ करके कपड़ा बना लीजिएगा, रस्सी बना लीजिएगा उस कपड़ा से तो और अच्छा रहेगा। तो पाँच से सात मीटर का दो रस्सी लेना है, दो रस्सी लेना है और दोनों को बीचे बीच आपको, जैसे मैं दो रस्सी लिए उसको जोड़ लेना है और आगे जो गर्दन वाला भाग है वहाँ से नीचे की ओर से ऊपर की ओर दो गांठ लगाना है। दो गांठ, जैसे कि हम आपको बताते हैं, गांठ लगा करके मान लीजिए यह रस्सी हुआ, यह रस्सी जैसे में यह रस्सी हुआ मान लीजिए, तो यह रस्सी है तो उसके गर्दन से जस्ट ऊपर की ओर इस तरह से बनाना है और बना करके इस तरह से डबल उस पर ऊपर से डबल गिरा देना है। ध्यान रहे आपको थोड़ा ढीला छोड़ना है ताकि उसको गर्दन जो है वह कसाए नहीं, ढीला छोड़ना है, ऊपर से दो गांठ देना है, जैसे कि बगल में पीछे वीडियो चल रहा है उसमें देखिए। और गांठ दे करके जस्ट पीछे की ओर जाना है, पीछे की ओर ऊपर से आना है और नीचे से दोनों पैर के, मान लीजिए पैर है तो एक पैर इधर इस जांघ से घुस निकालना है और एक पैर के इस जांघ से निकाल करके ऊपर जो भेजाइना है, पेशाब के रास्ता इस तरह से जो है भेजाइना, एक गिरह यहाँ ऊपर देना है।
ऊपर गिरह दे करके और जस्ट एक बित्ता छोड़ करके नीचे भेजाइना को उसमें घुसा करके और फिर से गिरह दे देना है। और गिरह देने के बाद फिर से आपको जो जांग है नीचे उसमें से घुसा करके आगे की ओर रस्सी निकालना है, दोनों बगल से, दोनों पैर के नीचे से जो थान है, थान अडर, अडर के साइड से आपको दोनों जांग की साइड से लेफ्ट और राइट से निकाल के जस्ट ऊपर उसके डांड पर ले जाना है और डांड पर से कस करके रस्सी आपको गिरह देना है। गिरह कस करके दे करके और उसको आपको चेक कर लेना है कि कहीं ढीला तो नहीं बनाया है, और कस के जब बन्हा गया है तो आपको छोड़ देना है और आपका जो यह सिक्कर है तैयार हो गया है। यह सिक्कर बांधने से क्या होता है कि पशु को जो जब हम ट्रीटमेंट करते हैं, इलाज करते हैं, तो जब वह एकाएक वेदन कंप्लीट नहीं हो पाती है, दो चार पाँच घंटे के बाद ही उसको जो है उसका वेदन कंट्रोल में रहती है। तो यह जो आप रस्सी बांध दीजिएगा तो उसको वेदन जब देगी तो प्रोलैप्स डबल में बाहर नहीं आएगी। ऐसे हम प्रोलैप्स चढ़ाने के बाद क्या-क्या इंजेक्शन दिया जाता है हमने वीडियो में, पहले वीडियो में बताए हुए हैं। ऐसे हम उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे कि यूटेरस किस तरह से चढ़ाया जाता है बचदानी। यह जो रस्सी बांधने वाला जो वीडियो है चैनल पर नहीं था, इसीलिए हम सोचे यह वीडियो आपको हम बता देते हैं। तो साथियों, यह सिक्कर किस तरह से बांधा जाता है गाय भैंसी के, यह वीडियो आपके लिए, यह जानकारी अच्छी लगी कि नहीं लगी, आपके लिए फ़ायदेमंद रहा कि नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। नमस्कार।